स्वागत है आपका हमारे चैनल वीकेंड क्लास में और आज उसका एक निया वीडियो अप्लोड हो रहा है जो की बीएट के डिटेल्ड सिलिबस के बारे में आपको जानकारी देगा हमारे पिछले वीडियो में हमने चर्चा की थी बीएट के इंपोर्टेंस के बारे में कि बीएट क्यों करना जब गी है अगर वो आपने वीडियो नहीं देखा था तो उसका लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में डाल ले हैं प्लीज डू वाच एट अब सिलिबस के बारे में आते हैं तो जैसे मैंने बताया था कि दो सेशन होते हैं एक मौनिंग होता है और एक इवनिंग सेशन होता है अब मौनिंग सेशन और इवनिंग सेशन दोनों के दो पार्ट होते हैं तो मौनिंग सेशन में जो पार्ट होते हैं उसका जो पहला पार्ट होता है वो होता है जीए के और जीके में जो डेटेल से लिबस है वो आपको बताते हैं उसके बाद दूसरा जो पार्ट होता है व वो हिंदी ऑबलिक इंग्लिश का होता है अब इसमें क्या है कि अगर आप कुछ बच्चे जो होते हैं जो यूपी बोट के होते हैं या जिनका बैकग्राउंड जो होता है वो गाउंस से होता है या रूरल बैकग्राउंड होता है तो अगर वो अपने आपको इंग्लिश में comfortable नहीं समझते हैं या English उन्हें कठिन लगती है तो वो हिंदी में उसको attempt कर सकते हैं और हिंदी के 50 question उठाईए वो भी 100 number देंगे जो English के 100 number देंगे और English के जो students हैं वो भी 50 अपना उठाएं हिंदी को उने उठाने की जरूबत नहीं है जो कि एक बार जो उठा लिया वही आपको देना है तो 50-50 question जो है आप उसके कीजिए यह 50 प्लस एक जी के के 50 तो टोटल आपके 100 question हो जाएंगे और यह आपका 200 number हो गया दूसरा जो portion होता है paper 2 यह जो evening वाले session नहों होता है इसमें एक होता है general aptitude का और एक होता है किसका subject का अब subject में कौन सा है जैसे आपने graduation जिस subject में किया है वो इसमें पूछा जाएगा जैसे अगर आपने arts में किया है तो arts पूछा जाएगा commerce से किया है तो उसमें commerce related question पूछे जाएंगे science से किया है तो आपसे science पूछी जाएगी और science का जो इस्तर होगा इस सारे subject में जो इस्तर होता है वो बहुत जादा नहीं होता है एक ऐसा होता है जिसमें general समझ आपकी जो है वो subject की वो test की जाती है और agriculture होता है जो engineering और यह सब technical background के student होते हैं से भी scientific questions ही पूछे जाते हैं जो science के student से भी पूछे जाते हैं तो वो general questions होते हैं वो भी 50 number का होता है तो यह 50 प्रस यह 50 मिलकर के भी 100 number हो गया और यह 200 number हो गया तो total आपके 400 यहां पे number हो जाते हैं अब इनके अलग अलग जो है syllabus के बारे में discuss कर लेते हैं जीके जो है जीके में हिस्ट्री आता है हिस्ट्री ज्यान लिजिए कि बहुत important है जितने भी competitive examination होते है हिस्ट्री जरूर आता है इसके अलावा geography जरूर आता है इसके अलावा polity आता है जो भारत का समविधान है social issues जो समाजिक मुद्दे आजकल चल लाए है वो कौन से है इस वज़े से corona है तो उसके समाजिक प्रभाव क्या क्या है फिर science आता है बहुत ही basic science आता है फिर five year plan आता है five year plan में सिर्फ जो उनके उद्देश जो क्या थे वही आते हैं और किन-किन सन में ये five year plan आते थे हैं वो आते हैं इसके अलावा current affair आता है जादा नहीं कुछ मिला करके पिछले पांस से छे महिने के जो current affair होते हैं वही आते हैं इसके अलावा कुछ नहीं आते हैं और कुछ एक miscellaneous question आते हैं जैसे garden city किसको बोले जाते हैं और pink city किसको बोला जाता है venice of east किसको बोला जाता है यह type की जो questions है यह miscellaneous question है जो आते हैं यह हम लोग discuss करेंगे इसके बाद जो है जो second part है वो है English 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 में किā आता है एक comprendre रिझनी comprehension आता दूसरा आता है fill in the blanks यह भी यहर करीब करीब ynक्रीशन में आता है फिर error correction आता है sentence में कोई error होगा वह आप लोग को बोल दिया जाएगा कि correct कीजी कौन सा है वह सही find out करके उसको correct कीजे फिर एंटॉनिम और सिनॉनिम आता है इसके अलावा idioms आते हैं और phrases आते हैं फिर आपका आता है one word substitution एक line दे दी जाएगी तो उसको आपको समझ करके उसको एक line से substitute करना पड़ेगा अब ये तो हो गया English का syllabus अब Hindi का क्या syllabus है अब Hindi में क्या आता है एक तो आता है आपको संधी संधी के अलावा समास भी आता है ये बहुत important है इसके अलावा उपसर्ग आता है प्रत्या आता है फिर रस आता है ये जरूर आप लोग पढ़ लीजेगा चंद आता है बहुत कठिन नहीं आता है लेकिन आता सब है अलंकार आता है सब में से कुछ न कुछ आपको questions जरूर दिये जाएंगे इसके अलावा मुहावरे आते हैं फिर लोकोक्तियां आती है और ये जो देशी कहावते होती है वो आती है इसके अलावा गद्यान्ष आता है फिर व्याकरण आता है हिंदी व्याकरण जरूर पढ़ लीजेगा हिंदी व्याकरण आता है फिर पर्यायवाची शब्द आते हैं इतार्थित ञपने होते हैं वह भी आते हैं मतलब एक शब्द का दूसरे शब्द के सिमिलर वर्ड कौन सा है और एक जुह है उसका तार्थक है अब इसके बाद जो आता है वह सेकंड पेपर है और सेकंड पेपर में आता है general ability मतलब जो समान आपका जो ग्यान है वो टेस्ट होता है कि कितने आप कि बुद्धी जो है वो कितनी विक्सित है तो इसमें आता है एनेलोजी यह आप लोग को पढ़ाई जाएगी एनेलोजी यह आएगा बहुत ही आसान है फिर कोडििंग और डिकोडिंग यह आता है यह करीब-क्रीब हर इक्रोटिश्राम में आता है कोई बी ऐसा क Civil exam नहीं कोटिंग डिकोडिंग नहीं आता है बलर्ड रिलेशन आता है कषेने बाड़राहाम से कर सकते हैं जब जो आदमी को पूछा जाए कि ये आदमी से उसका क्या रिलेशन है तो उस आदमी की जगह वो आप खुद को रख करके सोचें कि वह जो आदमी है वो आप खुद हैं फिर केलेंडर के क्वेश्चन आते हैं फिर घड़ी संबंधित क्वेश्चन आते हैं पासे संबंधित question आते है डाइस यह जरूर आता है नंबर सिरीज आती है और सेट आता है वेंड डाइग्राम आता है और इसके अलावा पजल साते हैं फिर mathematics question में जो mathematical question है उसमें HCF आता है LCM आता है Profit Loss आता है और compound interest और simple interest आता है समय और चाल आती है time work और क्या कहते है percentage आता है कि इसका percentage निकालिए यह कितने का इतना है तो यह percentage आता है फिस सरली करण जिसको बोलते है simplification वह भी आता है और बहुत ही आसान आसान question आते हैं तो यह 50 number के आते हैं तो यह 50 गुड़े 200 number हो आता है इसके अलावा जो subject आपका है वह आता है इसके भी 50 question आते हैं आसान होते हैं तो अगर आप subject में आप रख़ी अपना 35 नंबर का तो अगर 35 कुश्चन इसमें कर ले जाते हैं तो 70 नंबर इसमें से आपको बहुत आसानी से हो जाएगा और जो पहला जीके है यह 35 बड़े आराम से हम आपको करवा देंगे तो 70 गुड़े दो कितना हो जाता है 140 हिंदी या इंग्लिश जो आप लोग का है अपना सब्जेक्ट उसमें आप करिए कम से कम 30 यह 140 है 60 कितना हो गया 200 अब बचा 20 20 तो बड़े आराम से आप लोग किसी भी सेक्शन से कर सकते हैं यह हम लोग आज सब्जेक्ट के सिलेबस के बारे में बात कर लिए जो बीएड में आने वाला है आने वाले जो वीडियो है उसके बारे में हम बात करेंगे हिस्ट्री के सिलेबस के बारे में और हिस्ट्री के क्वेश्चन्स के बारे में बात करेंगे तो आने वाले वीडियो को जरूर देखिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा